बिग बॉस में एंटर करने वाली टेलिविजन एक्ट्रेस रुबीना दिलेग दिन बदिन काफी जादा पॉपुलर होती जा रही हैं सीजन की शुरुवात से ही वो हमेशा सही का साथ देती हुई दिखी है लेकिन अब रुबीना ने एक ऐसा काम किया है जिससे वो जनता के और भी करीब आ गई है ये बात किसी से भी छिपी नहीं है कि सीजन की शुरुवात से ही रुबीना दिलेग अभिनब और राहुल वैद्य के बीच लड़ाई देखने को मिली है इस कबल को अकसर ही राहुल वैद्य के साथ लड़ते हुए देखा गया वही राहुल वैद्य भी इनसे उलजने का कोई मौका नहीं छोड़ते लेकिन अब रुबीना ने राहुल वैद्य के लिए जो किया है वो देखकर राहुल वैद्य के फैंस भी चौक जाएंगे और उन्हें ये पता चल जाएगा कि रुबीना दिल की बहुत अच्छे इनसान है बीते दिनों जब राहुल वैद्य ब्रेकफास्ट करने के लिए बैठें तो उनके लिए एक पराठा कम पड़ गया जिसके बाद उन्होंने रुबीना और अभिनव से आकर पूछा कि क्या पराठे सबको एक एक ही मिले हैं जिसके जवाब में रुबीना कहती हैं नहीं मैंने तो गिन कर बनाए हैं और सबके लिए दो दो बनाए हैं रुबीना आकर देखती है तो सच में राहुल के लिए एक पराठा ही बचा होता है जिसके बाद राहुल कहता है कि चलो कोई बात नहीं लेकिन रुबीना कहती है कि ऐसे कैसे घर में पहले ही राशन कम आ रहा है तो तुम एक पराठा क्यों खाऊंगे रुको मैं तुम्हारे लिए एक पराठा और बना देती हूँ इसे बीच वो दाल और आटा निकालती है और पराठे बनाना शुरू करती है लेकिन अभी नवाते हैं कहते हैं कि राहूल के लिए पराठा मैं बना दूगा इस तरह से इस कपल ने लोगों का दिल जीत लिया स्टोरी को लेकर आप अपना फीडबैक नीचे कमेंट सेक्शन में जा कर दे सकते हैं साथ ही हमारे चैनल यून्यूज को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि आप तक पहुँचता रहे हमारा हर लेटिस्ट अपडेट